इस समय हम हैं Ranikhet Club के प्रांगण में। नीचे ये टेनिस कोर्ट्स हैं कई छः सात, और इस ग्रीनरी के सामने ये बड़ा ही मनोहारी दृश्य है। हम इस समय बात करेंगे श्री कैलाश पांडे जी से, जो कि नगर कांग्रेस के कई साल से अध्यक्ष हैं और उनकी कई उपलब्धियां हैं। तो हम श्री पांडे जी से पूछते हैं कि रानीखेत को जिला बना कब बनेगा, कैसे बनेगा और इसके लिए क्या प्रयास किए जाने चाहिए। पांडे जी।
जैसा कि हम सभी रानीखेत क्षेत्रवासियों का ये सपना है कि रानीखेत जिला बने, और वैसे ही हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी जो अपने शुरुआती संघर्ष के दिनों में उनकी तो कर्मभूमि रानीखेत रही है, उनके मन में भी ये सपना है कि मैं रानीखेत को जिला बनना चाहिए, क्योंकि शासन के मुखिया होने के नाते एक अच्छे परिवार को चलाने के लिए ज़रूरी है कि परिवार के हर अंग में हर सदस्य को जो है उचित समय पर उचित सम्मान दिया जाए। वही बातें उनके दिमाग में भी है। अभी वो कुछ दिनों पहले माननीय हमारी पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी के जन्मदिन के अवसर पर रानीखेत पधारे थे। वरिष्ठ हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के परिवार, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को और वरिष्ठ कांग्रेस जनों को सम्मानित करने के लिए, तो उन्होंने उस दिन ये बात स्पष्ट रूप से कही कि मेरा मन बहुत ज़्यादा है कि रानीखेत शीघ्र जिला बने। अभी कुछ आर्थिक या समसामयिक परिस्थितियां ऐसी नहीं आई हैं और शीघ्र ही रानीखेत का ये सपना जो है पूरा होगा और हमें विश्वास भी है। और मेरे ख्याल से हम सबको अपने नेता पर विश्वास करना चाहिए, एक ऐसे आदमी को जिसने ज़मीन से राजनीति करी है और कैसे एक खेत खलियान का आदमी जो है उच्चता को प्राप्त करता अपने धैर्य और अपनी लगनशीलता से, ऐसे कर्मठ आदमी पे हम सब विश्वास करना चाहिए। और मैं मैं मानता हूँ कि आने वाले समय में रानीखेत को उसका उचित सम्मान जिले के रूप में अवश्य प्राप्त होगा। नगर पालिका के रूप में उनने पहल करी है, अन्य बहुत सी सुविधाएं रानीखेत को दी हैं और हमें तो ये मानना पड़ेगा, हमारे बिगर कहे भी उस समय समय पर रानीखेत को जब भी कोई ऐसा उपहार स्वरूप शासन की ओर से मिलना चाहिए वो हमें देते रहते हैं और हमारा उन पर पूर्ण निष्ठा और विश्वास है। हम सब लोगों को उन पर विश्वास रखना चाहिए, शीघ्र ही हम जिले की रूप में रानीखेत को स्थापित कर पाएंगे, ऐसा मेरा विश्वास है।
नहीं, उन्नीस उन्नीस नवंबर को जब वो यहाँ पर आए थे, जो घोषणाएं उन्होंने की थी उनमें से सबसे कुछ इम्पोर्टेंट घोषणाओं के बारे में बताएंगे आप?
नहीं, सबसे पहली घोषणा तो उनने ज़िले की ही की थी कि आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार करिए, समय आने पे ये हो जाएगा।
जी।
और दूसरी घोषणा उनने नगर पालिका की पहल के लिए करी थी कि इसको हमारे उत्तराखंड शासन की ओर से वो पूरा वो है और इसमें जो औपचारिकताएं रहेंगी, और उसकी पहल के ही पक्ष में विगत दिनों जिला अल्मोड़ा के हमारे अल्मोड़ा जिला के जिलाधिकारी जो हैं विनोद कुमार सुमन जी ने एक एक्शन कमेटी बनाई है। उसमें शहर के सभी राजनीतिक दलों से, सामाजिक कार्यकर्ताओं की पहल से, और उसमें प्रस्ताव मांगे गए हैं कि किस किस किस्म के विचार, कैसा हमारी नगर पालिका का स्वरूप होना चाहिए।
नहीं, मेरा मतलब ये है कि नगर पालिका तो ठीक है, पेयजल वगैरह की कुछ
हाँ। पेयजल के लिए हमारी जो स्कीम यहाँ के, जिससे रानीखेत की सिविल पॉपुलेशन जल की आपूर्ति होती है, देवी ढूंगा स्कीम, उसकी जो सप्लाई लाइन थी वो करीब करीब जीर्ण शीर्ण हो गई थी। उसके लिए नवासी लाख रुपए का उनने वो प्रावधान दिया है कि उसकी लाइन बदली जाएगी। स्टेडियम के लिए उनने कहा है, मल्टीपर्पज मल्टी स्टोरी पार्किंग के लिए कहा है, कैंट छावनी परिषद के स्कूल के पास एक छोटा ग्राउंड बनाने की बात कही है, और ऐसी बहुत सी नगरी नगर के अंदर जो विकास के प्रतिमान वाली सुविधाएं होती हैं वो उनने उस दिन बहुत सारी घोषणाएं की हैं।
अच्छा, आप अपने बारे में भी कुछ बताएंगे? अपना आपका राजनीतिक, सोशल और सामाजिक क्या क्या दायित्व तो आपके पास हैं?
पहला दायित्व तो यही है कि हम इस समय जो प्रदेश में शासक दल है उसका मैं एक सिपाही हूँ, और नगर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के रूप में मुझे काफ़ी लंबे समय से ये काम करना पड़ रहा है। और हम अपने आप को सौभाग्यशाली मानते हैं कि हम एक ऐसे कर्मठ या कर्मयोगी के सहयोगी या सिपाही या साथी रहे हैं हरीश रावत के रूप में। तो एक तो मैं अपनी इसको बहुत बड़ी उपलब्धि मानता हूँ, उनसे हमारा जुड़ाव होना। और पूर्व में हम छावनी परिषद का सदस्य भी रहा और हमने उस समय बहुत से काम किए मंडी परिषद के माध्यम से। एक करोड़ उनतालीस लाख रुपए रानीखेत में सड़कें बनी, ये पार्किंग के लिए, रानी झील के लिए, अन्य बहुत सी चीज़ों के लिए यहाँ पर पैसा आया। और अभी भी हम प्रयासरत रहते हैं समय समय पे कि कैसे रानीखेत का को हम एक विकास की मेन स्ट्रीम में लाएं, और जो रानीखेत एक पर्यटन नगरी के रूप में विश्वविख्यात था, उसकी उस गरिमा को हम कैसे बनाए रखें और आगे बढ़ाएं, इसीलिए हम अपने सभी साथियों के साथ से लगे रहते हैं। विभिन्न राजनीतिक सामाजिक संस्थाओं से हमारा संबंध भी है और उनमें कार्यरत हैं, क्रियाशील हैं। इसी तरह सामाजिक जीवन को हम अपना एक किस्म से सफल ही मानते हैं कि लोगों के साथ हम भी समाज के लिए कुछ ना कुछ करने की चेष्टा रखते हैं।
धन्यवाद।